नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी सर्विंग व रिटायर फौजी भाइयों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel Sainik news channel में। वन रैंक वन पेंशन पर सुप्रीम कोर्ट से आया ताज़ा खबर। जी हां दोस्तों, आज सुप्रीम कोर्ट में वन रैंक वन पेंशन की सुनवाई हुई थी, उसी को लेकर एक लेटेस्ट खबर आई है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं पूरी खबर को। इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन को भी ज़रूर दबा दें, ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी। दोस्तों, हमारे जो नए व्यूवर्स हैं उनको हम बताना चाहते हैं कि असली वाली वन रैंक वन पेंशन की मांग को लेकर आज भी जंतर मंतर पर हमारे पूर्व सैनिक धरना दे रहे हैं और उसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा है और उसकी आज सुनवाई हुई है और उसी को लेकर एक लेटेस्ट खबर आई है। तो दोस्तों, ताज़ा जानकारी ये है कि सुप्रीम कोर्ट में आज वन रैंक वन पेंशन की सुनवाई हुई कोर्ट नंबर आठ में, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये मामला काफ़ी गंभीर है और ये हमारे पूर्व सैनिकों की जो मॉरल है उसको डाउन करने जैसा है, तो जल्दी से जल्दी इस फैसले पर ज़रूर फैसला होना चाहिए। तो सरकार के वकील ने सुप्रीम कोर्ट से ये अनुरोध किया है कि इस मामले को निपटाने के लिए हमें और अधिक समय चाहिए और उन्होंने और अधिक समय मांगा है। और हमारे वकील ने भी ये सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध किया है कि इस मामले को जल्दी से जल्दी, यानी वापस जो केस है उसको वापस लिस्टेड जल्दी से जल्दी किया जाए, ताकि इसकी सुनवाई जल्दी हो सके और जल्दी से इसका समाधान हो सके और सुप्रीम कोर्ट अपना अंतिम निर्णय सुना सके। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को स्वीकार करते हुए जो हमारे अगली वन रैंक वन पेंशन की डेट है उसको फिक्स कर दिया है, यानी कि कंप्यूटर जनरेट जो डेट है वो निकल के आ गई है। 24 मार्च 2020 को सुप्रीम कोर्ट में वन रैंक वन पेंशन मामले में अगली सुनवाई होगी। तो ये थी एक लेटेस्ट खबर वन रैंक वन पेंशन मामले में। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी जरूर आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।